3, 6-3, जब Riggs ने ये क्लेम किया कि कोई भी फीमेल टेनिस टार उनके लेवल से मैच नहीं कर सकती, उन्होंने ये चैलेंज लिया और उनको हरा के दिखाया चैलेंजर्ज आप में से साथ लोगों का जवाब सही था और सबसे तेज उंगली रही इशान की सरीन ये है आपका चौथा सवाल coming right up on your screen इन में से किस बॉलीवोड हस्ती ने साइकलिंग में भारत का प्रतिनिधित्व किया है ये है आपके options जान की दास महरा, सोरा मोधी, फियलस नाडिया, भगवान दादा येस सरीन आपने कौन सा जवाब लोग किया है लॉकिया डी भगवान दादा आपने भगवान दादा को देखा है? बिल्कुल नहीं लेकिन मैं आपको बता दू कि आपका जो जवाब है डी भगवान दादा वो गलत है सही जवाब हमारे चालेंजर जोन में सिर्फ दो लोग जानते हैं चलिए पूछते हैं इशान आप बता सेते हैं इसका सही जवाब जान की दास जान की दास महरा दो राइट आंसा सरीन ये राउंड आपके लिए खत्म हो गया हम अब चालेंजर्जर्ज में से किसी एक को चुनेंगे आपको चुनौती देने के लिए सेमी तक पहुंचना वाक के बॉटम पर 50 पॉइंट्स पर हमें अलविदा कहेंगे इमरान 60 पॉइंट्स के साथ हमें छोड़ेंगे ओ नो अन्शुल 60 पॉइंट्स पर आप हमें छोड़ेंगे महक और अब एक खिलाड़ी बाकी है उन्हें पिशले राउन में तीन सवालों का सही जवाद दिया और कुछ बहुत तेजी से भी लेकिन उनका कुल स्कॉर इस वक्त है 70 पॉइंट्स इशान, महक इम्रान, इशान, अन्शुल बहुत खुशी हुई कि आप यहां तक आए थैंक यू फो बिग विट उन्हें सेमी फाइनल्स ऑफ स्पोर्ट्स का सूपर्स्टाव और अब हमारे मेदान में पाँच खिलारी बाकी हैं मैं आपको बताना चाहूंगी कि आप सभी 80 पॉइंट्स पर हैं फिर मामला टाइम का बात वही पर आ जाती है कि किसने सबसे कम समय में ये 80 पॉइंट्स बनाए हैं सोम्यो दिप्ता, इस नॉट यू तिताश, इस नॉट यू राहूल, इस नॉट यू आतुल, इस यू वेल ड़न, वेल ड़न कहिए एक बार तो आपका सांस रुग गया था लेकिन आपने कुछी सेकंड्स की लीड लेकर ये कुरसी अपने ले कर ली है आप हमारे अगले चालेंजर हैं और आप चुनौती देंगे सरीन को आप में से वो लोग जो अपनी टाइमिंग पर गौर फर्माना चाहते हैं सरीन हैं 100 पॉइंट्स पर अप सब 80 पे हैं तो शूट आउट होने से पहले ही यहां चार खिलाडियों का इंकाउंटर हो गया पर ये खेल का हिस्सा है नियम है असली शूट आउट ब्रेक के बाद होगा और उसके विजेता को मिलेगा कंफर्म टिकेट शो के फाइनल का बहुत ही मज़ेदार गेम होने वाला है कहीं जाने का सोचेगा भी मत we'll be right back on sports का superstar